जवाब में खड़ी है जनता इनको मालूम हो गया कि मैं समाथ हो रहा हूँ भारती जनता पार्टी का तेरही का दीन आ गया है और बिहार में 40 सीट पर हारते हुए दिखाई पड़ रही है भारती जनता पार्टी और उनको 2024 में जो ED और CBI के पूछ पकड़ कर बैतरनी 2024 का पा इनके पीछे बजरंग दल का चेहरा है ED को काम करना था नेटिंगर गरी के बेटा पर ED को काम करना चाहिए था जो ट्रेजरी की लूट पर ED को काम करना चाहिए था घोटाला पर देखिए बिहार में खासकर के लालू जी के परिवार पर भारती जनता पार्टी और भारती जनता पार्टी सासित जो केंदर की सरकार है जिसका मुख्या नरिंदर मोदी जी है वो कोई पहली बार कारवाई नहीं ED और CBI का कारवाई कोई पहली कारवाई नहीं है यह पूरे देश नहीं दुनिया जानती है लेकिन मैं तो यही बात कहूंगा आपको कि बिहार के 40 में 40 सीटों का रिपोर्ट उनके पास आ गया है और बिहार में 40 सीट पर हारते हुए दि सरकार काम कर रही है आप तरे चबी को खराब लेकिन कहां जहां बरस्टा चार होता है वहीं तो CBI और ED की रेट बढ़ती है तो बरस्टा चार अगर जहां होता है तो मैं आप ही से पूछना चाहता हूं मीडिया की इतने सारे लोग है आप मुझे बताए बरस्टा चार में यह दुरप्पा पकड़े गए थे आप मुझे बताए यह दुरप्पा कहा है आप मुझे बताए मैं पूछना चाहता हूं सरकार से कि नितिन गर्वकडी जी और खास करके अमीड साह जी के बेटा 15 गुने उनके कंपनी दो साल के अंदर उनके आयका ब्रधी हुआ है कापि वो सारे लोग गंगा जल से धोये हुए दूद के धुले हुए है और जहां भी यह पोजिशन के लोग है जो भारती जनता पार्टी के बिपक्स में खड़ा है वहां सारे लोग इनको भरस्टा चार लोग पड़ता है मुझे बताए ना आप से मैं कोई नई छापा नहीं है कोई इनके केंदर में आने के बाद सरकार में आने के बाद पहली छापा नहीं है तीन हजार दस छापा आज तक AD और CBI का मारा गया है मैं एक आदमी के मैं चाहता हूं मैं आप से जानना चाहता हूं मुझे एक आदमी बताया जाए इस देश में जो भारती जनता पार्टी या उनके गटबंदल से जुड़े आदमियों पर अईनोंने कारवाई किया है अब तो यतना भी मैं देख रहा हूं जो सरकार में रहे हैं जिन पारोप है उनके उनको सरकार आज जेड और वाई प्रेडी का सुरक्षा दे रही है तो आप मुझे बताईए जो भी हो रहा द 2024 में बिहार नहीं देश की जंता उनको सफाया करने का काम करेगा सर सीवी आई का कहना है कि जमीन ली गई और उसके बदले नौकरियां दी गई इस पर आपका क्या कहना है और और जो भूमिका में है नरेंदर माद मोधी जी के तोंता के रूप में काम कर रहा है एक कोट को ते करना है आपको पता हो जाए जनकारी आपको भी होगा कि कोट ने असपस्ट बता दिया है कि आईसा रेलवे में किसी तरह का घोटाला नहीं हुआ है पहले घोटाला के परमान तो दें यह तो किसी को भी कहते हैं कि हम अभी जाज कर रहे हैं जाज करके चभी कर खराब करते हैं और मैं यह भी मैं कह रहा हूं कि एक साजी से पिछड़ों को पिछड़े के नेताओं खतम करना जिस तरह से यह प्राइबिटेशन लाए नौकरी को खतम किये आरक् तो आज उनके उपर इस्तव करवाई नहीं हुए अगर तो एजनसिया कर रही है तो मुझे आप मुझे बताइए हम जानना चाहते हैं और आपको पता है आप मुझे मुझे बताइए कि नेरब मोदी 13,900 क्रोड रुपया भारत से लेकर भागा अभी तक इनके पास उपरकट नहीं हुआ कहा है हम जानना चाहते हैं प्रदान मंत्री जी मुझे बताइए और विजय मालिया 9000 क्रोड आज तक लेकर ठरार है अभी तक रिकभरी रेंगवा भारत क सरकार के ट्रेजिरी में पैसा नहीं आया इसके लिए इनके पास और अंगिनी तैसी घटना है गुझरात के बाद गुझरात को भी आप जानते हैं और कई घटनाओं है मैं इतना ही बात फिर से मैं आपको दोहरा रहा हूं कि नरंदर मोदी जी मोदी जी ने जिस तरह से एक प्लानिंग लाया था अभी जो किसान मुझमेंट चालू हुआ अभी भी लकातार चालू है आज भी धरना हुआ है इस जंतर मंतर पर आज भी धरना हुआ है और इनोंने अंदर से प्लानिंग बनाया था कि किसानों गरीब को किसानों को मजदूरों को जो अधिकार है खेती राजनीती सेभी इंको छीन लो, और उसको भी प्राइबेट करने कांट्रेक्ट देने का ठीका है इन्होंने ले लिया था, और राजनीती को भी ठेके पर देने का, कार्परेट लोग को ठेके पर देने का ये बहुत बड़ा सर्जंत्र है, मैं बहुजन समाज के खास करके पिछड़े कमजोरवर्ग के लोग को मैं आगाह करना चाहता हूँ आज के आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, कि जगिये और बिल्कु जो आज घूम रहे हैं पूरे देश के खाजना लूट करके बैठे हैं और जो हीरा चुरा के बैठा है वह स्वर्ग में बैठा है आलिसान भवन में बैठा है और खीरा का आरोप लगा कर बहुजन समाज के निताओं को बदलाम किया जा रहा है बहुत बढ़ी कॉंस्परसी है अगर हम जागे होते तो एक घटा नहीं होती है लेकिन दिल्ली में किस पर कारवाई किया है मुझे बताइए दिल्ली में इसके पहले तो मैं कह रहा हूं कि यह बिसिर्फ है जो भारतिय जन्ता पार्टी के गुरुद्ध में खड़ा है जो यह पोजिशन में खड़ा है यह इनका तारवाई सिर्फ उन पर होता है मैं कहता तो इसके पहले इसके पहले एक नहीं दर्जनों घोटालों का रिकार्ड है दिल्ली के अंदर लेकिन अलेकेला मनिस्ती दोजिशोदिया को टार्गेट किया गया क्योंकि बारती जन्ता पार्टी के लिए काटा दिखाई दे दिल्ली के अंदर सत्ता में आना चाहते है मैं गोरहा है कि अधर और अधि उधा है के लडृटान नहीं किया जो चारा गोटाला की नाम पर इतने साल सजा काटा आज भी मैं कहता हूँ लालू जी ने इस घोटाले को उजागर करने का काम किया था लालू जी ने घोटाला नहीं किया और ये बात आज भी मैं कहता हूँ इतना साल जेल में रहे हैं आज भी एक वी केस में चाहे वो दुमका के केस हो चाहे वो राची का केस हो या अन्य के और कई जुलों में केस दर्ज किया गया लेकिन आज भी सिवी आई कोई पुक्था सबूत चार सिट नहीं दे सका जिसमें असपष्ट रूप से इनके अपर प्रत्यक्ष रूप से इनका उपर आरोप लगाया गया गया तो दिलीब बंडल जी का ट्विट आया है कि जो मैं आज भी मैं कहता हूँ जिस दिन संविधान का देश बनेगा जिस दिन बहुजन समाज का बेटा कोई प्रधान मंत्री कुरसी पह जाएगा उस दिन जो सम्भिधान से काम करें सम्भिधान से आगे बढ़े पिछड़े बढ़ा होने से क्या होता है पिछड़ा आपको मैं जनकारी देश पूरे देस में बोड़ रहे हैं यह RSS का RSS का मैं क्या वलू सब्द नहीं है मेरे पास ए आरे सेसका RSS का घोड़ा है इनके पीछे 20 परिशद है इनके पीछे बजरंग दल का चेहरा है इक अगर बताए मुझे आप समेब जानना चाहता हूं बोजोन समाज के मेडिया के लोगों आप मुझे अगर पिछड़े बर्द का होते कमजोर बर्द के अगर दरिदर बोदी जी होते तो 10% आरक्षन किसको दिया इस बंचित को दिया जिसने आज भी पारलेमेंट के मुसार को दिया आपने कमजोर बर्द के लोग को दिया आपने डिन्ट के लोग को दिया पूरे जमीने आदिव पर्लेमेंट की अंदर सर्माती है उन्होंने दस परसेंट उन्लों को आरक्षन पर मोहर लगाया जो आदमी पूरे देश का खाजाना लेकर करके बैठा है जमीन से लेकर जल से लेकर सारा चीच्पक कबजा करके बैठा है उसके लिए प्रधान मंत्री जी पूरे भारत में भाजपा बिरोधी लहर चल रहा है भाजपा के बिरुध में भाजपा को समाप्त करने का देश के लोगों ने एक कर लिया है अब चाहते हैं कि सबको चबी खराब कर दो सबको जेल के अंदर डाल लो और उसके बाद में गंगा जल लेके अमीज साजी को मैं नोटिस नहीं लेता है अमीज साजी को आप पता लगाईए नई ग्रेह मंत्री होने से क्या होता है ग्रेह मंत्री इस देश कौन है आपको यह भी तो पता लगा लेना चाहिए कि भारत में कैसे ग्रेह मंत्री है जिनको गुजरात की सरकार ने तड़िप ने ने हम अगर पाक साख नहीं हैं तो हम बदनाम कहा हैं हमने हमें आप दोसी तो कर दीजे आप मुझे बताइए जो आप मुझे इसके पहले भी मैंने आपको बताने का काम किया कि 1952 से जो घोटाला चारा घोटाला होते आ रहा था 52 वाले को माथ कर दिया जो 40 साल घोटाला किया लूटा उस ठेजरी को और जिसने अपने सासनकाल में घोटाला को उजागर कर दिया उसको आप जेलों में बंद कर दिया क्या आप लोगता है लालो कुई सधारन बती है लालो को जेल में बंद करके तेजस्पी को बंद करके क्या आप लुक जाएगी समाजी की लषाराई एक और तेज होगी पिछडी और गुशा है unpunMrancada कि नरेटी कि लोगों में गुशा हैMS पर इणी को काम करना चाहिए था जो ट्रेजरी की लूट पर इडि को काम करना चाहिए था घोटाला कर रहा है और जिसने इस धेश में कम जोर्बर के लोगों को कम जोर्मों को खळा कर रहा है राजनिती बें ला-ingo रोगर करके फैक्ट्री में ला झाल करके नेता बनाने का काम कर रहा है उसे में जेलबां डेसको लाएं मुझे बताइए किसको लाए अगर लाए तो मुझे बताए रास्पति आ कौन आप मुझे बता Just a पिछड़ा अपनी आपको महसूस कर लेता तो 10% आरक्षन पर मोर नहीं लगाता आप उसको क्यों बोल रहे हैं कि पिछड़ा है जिस तरह से 131 एंसिन 131 एंपी नकारा है पिछड़ा दलितवर का उसी तरह से जो नरेंदर मोधी जी भी भारत के बेज़ो हम आज भी मैं दावे के साथ में कह रहा हूं प्रधान मंत्री जी अगर मोहन भागवत के दवाओं में अगर काम कर रहे हैं प्रविंतोगरिया के दवाओं में अगर काम कर रहे हैं अरेसस के दवाओं में काम कर रहे हैं उनके अंदर पिछड़ा का खून होता तो पारलेमेंट में उसको उकाद बता देते हैं सब्सक्राइब और जवाब देगा जवाब देगा बैलेट से जवाब में खड़ी है जनता इनको मालूम हो गया कि मैं समाथ ठोड़ा हूं भारती जनता पार्टी का तेरही का दीन आ गया है दोजार दोजार चोबी से पहलते रही हो जाएगा एक सर वी सी वो जो संभिलन हुआ था रामदीला मैदान नयायदगार महाखुम हुआ था वहाँ पे एब्यम को बेन करने की माँ उठी कह रहे हैं हं तो आज भी मैं कहता हूं आज भी मैं कह रहा हूं कांग्रेस के लोगों क अच्छी बात है लेकिन भारत जोड़े यात्रा का प्रतिसाद अच्छा नहीं मिलने वाला है अगर इपियन से चुना हुआ तो आज कांग्रेस के लोग और तमाम राइनिदिक पार्टियों को जो बहुजन समाज के समाज इकनिया की ताकत को मजबूत कर रहे हैं तमाम लोगों से आगरह में करूँगा कि सबसे पहले एबियम के खिलाब खड़ा हो और भारत के गाओं में भारत के एक-एक सडकों पर खड़ा हो करके बता दो ये मेरा देश है ये मैं लिंड में लूँगा लोगतंत्र ये कहत नरंबर निरब मोधी बताएगा अडानी जीताएगा हमभा न जीताएगा कि देश का किसान और मेदूर जीटाएगा स्टना कॉन मनिस अब सचतक के पत्रकार है आपके पत्रकार होंगे मनीश कश्यच एक ब्लैक मेलर आदस only है और मेडिया के यार में वही काम कर रहा है, जो गोदी मीडिया के लोग काम कर रहा है, गोदी मीडिया, आज भी कहता हूँ, गोदी मीडिया, उसके जो आप जिसका नाम ले रहे हैं, आज से मुझे मैं चाहूँगा कि कुछ प्रीज उसका नाम नहीं लेजेगा, बिल्कुल आ कि थोड़ी सी अंस भी अगर होती तो जो कारणामा और जो खास करके आज सोचल मीडिया पर जो चल रहा है बहुत सर्मा रही है इसलिए मैं प्लीज आप लोग नाम मत लिजे सर्व सन अब विहार लिखते हैं अपनी नाम के बीचे कौन सन अब विहार 24 में जनता आपको आपक सब्सक्राइब करेंगे थोजार चाहते हैं और उस संभीधान में प्रभीजन है कि इस देश में चाहें दलित हो या पिछ रहो बाग और बकरी दोनों एक घाट पर पाने पिएगा नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख झाल झाल